उमर के बढ़ने के साथ, एजिंग के साथ हमारे फेज की स्किन क्यों लूज होने लगती है? आइस के अराउंड एक गड़ापन या हॉलोनेस क्यों आने लगती है? ये बहुत सारे पेशेंट्स की इंक्वैरी रहती है, वो लोग कई बार पूछते हैं लोग की आखिर ऐसा क्यों होने लगता है? आज मैं आपके साथ इस वीडियो में यही डिसक्स करूँगा की एज रिलेटेड चेंजिस क्या होते हैं फेस्ट में और साथ ही साम हम उसके लिए क्या ट्रीटमेंट्स ले सकते हैं? प्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर गॉरवगर्ग, डर्मेटलोजिस्ट, ट्राइकोलोजिस्ट, एस्थेटिशियन, एंड हेर ट्रांस्परांट सर्जन, एड डर्मालाइफ, इस्किन एंड हेर क्लीनिक, ग्रीन पार्ग, न्यू देली आपने कही बार महसूस किया होगा कि एज बढ़ने के साथ हमारा जो फेस है वो धीरे धीरे ढ़लने लगता है, चीक बोन्स उतनी प्रॉमिनेंट नहीं रहती और इसके साथ जो हमारे चीक्स हैं, यह जो फोल्ड है, नेजो लिबिल फोल्ड कहलाता है, यह काफी प्रॉमिन आने लगते हैं, आखिर यह एज के साथ फेस में ऐसे चिंज़स क्यों आ जाते हैं, यह बहुत लोग पूछते हैं, आपको बेसिक से बताना शुरू करता हूँ, होता क्या है कि हमारे फेस में फैट के अलग लग पैट्स है, वो जो पैट्स हैं वो जो स्टोरेज है फैट क वो age के साथ absorb होने लगती है जिसकी वज़े से हमारा जो skin है जो face की skin है वो loose हो जाती है और नीचे की तरह वो सरकने लगती है और इसी वज़े से जो हमारा facial contour है या यह कहिए कि जो nasal label यह जो fold है यह काफी prominent होने लगता है jawline में यहाँ पर thickness आजाती है साथ ही साथ eyes के around एक hollow नहीं साथी क्योंकि eyes के around भी जो fat pads होते हैं वो age के साथ absorb हो जाते हैं और eyes hollow जैसी हो जाती है अब हम बात करते हैं कि इन चीजों को हम कैसे रोक सकते हैं या यदि किसी को aging के ये effects आ चुके हैं तो इसको कैसे हम reverse कर सकते हैं तो सबसे पहले हम रोकने वाली चीजों उपके आप डिसकस करते हैं कि यदि आप अपना exercise schedule आपने maintain किया हुआ है आपकी diet healthy है आपने carbohydrates का इस्तेमाल कम कर रहे हैं अपनी diet में तो आपका जो face का जो youthfulness है वो काफी समय तक बनी रहीगी साथी साथ आप अपने routine में exercise, yoga, पराणायाम ये भी आप अपने routine में यदि प्रॉपरली रखते हैं तो भी आपकी skin में जो tightness है और जो उसमें glow है वो maintain रहेगा अब जब age के साथ ये fat pets आपके absorb हो चुके हैं तो इनको replenish करने के लिए हमारे पास दो option रहते हैं या तो हम आपके body से tummy से या हम thigh से fat निकाल ले उसको process करके इन areas में हम inject करते हैं जहां जहां पर fat का loss हुआ है या फिर हम pre-made fillers आते हैं जिसको की अलगलग companies ने अलगलग नाम दिया हुआ है उसको हम आपके face में inject कर सकते हैं तो आई अब हम discuss करते हैं कि या filler क्या होते हैं जो मैंने आपको fat वाली बात बताई है उसके लिए में एक अलग video बना दूँगा वो एक लंबा topic है आज के इस वीडियो में हम filler के पर discuss करते हैं तो filler जो है वो एक तरह से शुगर का एक molecule है शुगर का एक टाइप है अलग लग इसमें भी varieties है most commonly जो use होता है वो hyaluric acid कहलाता है यह इसलिए ज्यादा यूज में आता है कि एक तो यह instant आपको result देता है साथी साथ हाइगरुसकोपिक nature का होता है यह थोड़ा water को absorb करता जिससे swell up होता है तो कम material लगता है swelling होने के बाद वो आपका contour कम volume में ही वो पूरा कर देता है बहुत सारे लोग पुछते हैं कि इसके कोई side effect तो नहीं होते हैं और इसमें किस age से हमें इसको लेना शुरू करना चाहिए तो age का ऐसा इसमें बहुत ज़्यादा कोई limitation नहीं है यदि किसी के मालीजे lips का size छोटा है तो वो early age में भी इसको शुरू कर सकते हैं किसी को genetically यदि under eye hollowness है तो वो इसको 20-25 साल की age में भी करवा सकते हैं तो हम उनकी requirement के हिसाब से उनके face पे इसको inject करते हैं अब इसकी side effects क्या हो सकते हैं तो definitely यदि आप experienced person से इसको करवा रहे है statement को तो definitely आपको कोई डरने की जरूत नहीं है बहुत safe procedure है only 15 minutes to half an hour इसमें लगता है और patients directly अपने घर वापिस जा सकते हैं कुछ इसमें ध्यान रखने वाली बाते होती हैं जैसे कि हमें filler यदि हमने face में करवाया है तो तुरंथ हमें face massage है या कोई beauty parlor वाला treatment अभी नहीं करना है कुछ दिनों तक और जो इसका result आता है वह आपको काफी हद तक तो instantly ही दिख जाता है और कुछ result जो है इसका around two to three weeks में भी आता है क्योंकि जैसा मैंने भी आपको पताया कि यह hygroscopic nature के रहते हैं fillers यह थोड़ा water absorb करते हैं तो जो actual result आता है वह हमारा दो से तीन हफते के बीच में आता है जो half face पर ही पहले उस material को inject करवाई है तो उससे क्या होगा कि आप यह देख लेंगे कि आपके half face में उसने instantly कितना improvement दिया है और आपका जो untreated area है वो पहले कैसे था तो इस तरह से आपको बहुत अच्छा एक idea लग जाएगा कि filler आपको कितना improvement दे रहा है एक चीज और ध्यान र कुछ time के बाद थोड़ा सा अपने अंदर water absorb करके swell up होता है जिससे की कम amount में आपको optimum result मिल जाते हैं बहुत से लोग पूछते हैं कि क्या वो filler करवा सकते हैं या नहीं करवा सकते हैं तो generally यदि किसी को aging के science शुरू हो गए हैं तो वो लोग filler के लिए करवा सकते हैं medical conditions में यदि किसी को morphia है यदि किसी को genetically एक part उसका abnormally छोटा है तो हम उसको filler से balance कर सकते हैं फेस के दोनों साइड को हम matching करा सकते हैं अब मैं आपको filler का treatment process है उसके बारे में थोड़ी सी जनकारी देना चाहूँगा आज कल जो filler हमारे पास आ रहा है उसमें पहले से ही थोड़ा सा local anesthesia mix रहता है local anesthesia जो कि सुन्द करने की दवाई रहती है तो हमें पहले से face को सुन्द करने के लिए injections वगरा नहीं लगाने पड़ते हैं और directly fillers को inject कर देते हैं चुकि उसमें दवाई mix है तो वो pain नहीं करती है और इतरे से painless experience रहता है patients के साथ treatment बहुत comfortable है आप इसे walk-in treatment आप आएंगे clinic में और आपका treatment करके जाने के बीच में total आपको half an hour से भी कम का time लगेगा filler के बारे में एक खास बात यह है कि यह चुकि sugar molecule है body mimicking molecule है यह धीरी धीरे time के साथ degrade होने लगता है और यह भी ध्यान रखने वाली बात है कि filler की consistency अलग अलग होती है जिसकी वज़े से जो filler हम eyes के नीचे यूज़ करते हैं वो generally जल्दी खतम हो जाता है जो filler हम cheekbones के पर यूज़ करते हैं वो काफी देर तक देर साल तक भी चलता है so friends मैंने इस वीडियो में फिलर्स के बारे में आपको एक brief knowledge देने की कोशिश करी है अगले वीडियो में मैं आपकी body fat को कैसे हम face पर यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में जानकारी दोगा यदि आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please इसको like कीजे हमारे चैनल को subscribe कीजे और bell icon को जरूर दबाईए ताकि आपको नए वीडियो का notification तुरंत मिलता रहे यदि आपके कुछ questions हैं तो आप उनको नीचे comment section में लिख सकते हैं या आप हमारे दीऊए number पे भी आप inquiry का सकते हैं हम आपके हर question को तुरंत ही जबाब देने का try करेंगे Thank you very much